Hello everyone, welcome to my channel Raised to Power by Suman Sindhwani, chapter 2 whole numbers, exercise 2.3 and question number 4. Question is find using distributive property. तो इस क्वेश्चन में हमें 5 पार्ट्स दिए हुए हैं जिसमें मल्टीप्लिकेशन का साइन है, मींस इन 5 पार्ट्स को हमने मल्टीप्लाई करना है, लेकिन सिंपल मल्टीप्लाई नहीं करनी। कैसे करनी है हमने? Using distributive property. तो Distributive property से मल्टीप्लिकेशन हमने पिछली एक्सरसाइज में भी सीखी थी, फिर से देख लेते हैं, क्योंकि प्रॉपर्टीज को यूज करके नंबर्स को मल्टीप्लाई करना इजी हो जाता है। तो देखते हैं कैसे हम Distributive property लगाते हैं। 728 की मल्टीप्लाई 101 से है करनी है हमने, तो हम 101 को दो नंबर से में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं और वो दो नंबर्स क्या होते हैं, इस 101 की एक्सपेंडेड फॉर्म होती है। तो 728 को पूरे 101 से मल्टीप्लाई करने के बजाय क्या लिख लेंगे हम इसको, 100 प्लस 1। तो किसी नंबर को जब डिस्ट्रीब्यूट करके टुकड़ों में तोड़ के तब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हमारी प्रॉपर्टी Distributive property कहलाती है। तो 728 की मल्टीप्लाई पहले किससे करेंगे हम, 100 से। 728 मल्टीप्लाई 100, बीच में प्लस का साइन है, प्लस लगाएंगे, और फिर 728 की मल्टीप्लाई किससे करेंगे, 1 से करेंगे। तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो साथ में 2 जीरोस आ जाएंगी, और 1 से मल्टीप्लाई जब भी किसी नंबर को करते हैं तो आंसर वापस वही नंबर आता है। अब इसमें प्लस का साइन है, प्लस कर लेंगे, 8 प्लस 0 8, 2 प्लस 0 2, 8 प्लस 7 15 का 5, 1 कैरी, 2 एंड 1 3, और ये आ गया 7। तो 73,528 हमारा आंसर आ गया। सेम देखो बी पार्ट है, 5437 की मल्टीप्लाई 1001 से करनी है, तो आपने ध्यान करना है बी पार्ट में 5437 की मल्टीप्लाई 1001 से करनी है, तो 1001 की एक्सपेंडेड फॉर्म आपने ध्यान से लिखनी है। पिछले क्वेश्चन में भी मैंने बताया था जब ये वाला सम आया था एक्सरसाइज 2.2 में कि 1001 को हम क्या लिखेंगे, 1000 प्लस 1, 100 प्लस 1 नहीं लिखेंगे, ध्यान देना। और इसी तरह से इसकी मल्टीप्लाई पहले 1000 से कर देंगे, फिर 1 से कर देंगे और फिर ऐड कर लेंगे। और इस तरह से इस पार्ट को आगे आप कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि एक्सरसाइज 2.2 का भी question no 4 था, फाइंड यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टी, तभी हमने Distributive property से किए थे। क्लियर? सो आपकी प्रैक्टिस के लिए छोड़ दिया मैंने इसको। सी पार्ट देखेंगे आप, इसको पूरा कंप्लीट करना है, यहीं मत छोड़ देना, पूरा करना है इसको आपने। सी पार्ट में देखो 824 की मल्टीप्लाई 25 से करनी है, तो 25 की फैक्टराइजेशन कर लोगे आप, सॉरी 25 की को डिस्ट्रीब्यूट कर लोगे आप। 824 की मल्टीप्लाई 25 से करनी थी तो क्या कर लोगे, 20 प्लस 5, जो कि 25 की एक्सपेंडेड फॉर्म है। इसी तरह से 824 की मल्टीप्लाई 20 से एट ट्वेंटी फोर की मल्टीप्लाई फाइव से और फिर ऐड कर लेंगे। ये फर्स्ट पार्ट पूरा का पूरा आपके लिए फिर से लिखा मैंने, सेम आपने बी और सी पार्ट खुद कंप्लीट इसको कर लेना है, ये मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है। नेक्स्ट डी पार्ट है, 4275 की मल्टीप्लाई 125 से है। ये इसलिए स्पेशल बता रही हूँ कि नंबर जो आ गया मेरे पास यहाँ 125 है, तो यहाँ क्या करेंगे हम 4275 की मल्टीप्लाई 125 और 125 की एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होती है 100 प्लस 20 प्लस 5। और हर क्वेश्चन के साथ यहाँ हम Distributive property लिखते रहेंगे, जहाँ अगर नहीं लिखी है तो आप लिख लेंगे। क्लियर, Distributive property. तो अब देखो 4275 की मल्टीप्लाई पहले किससे करेंगे, 100 से, फिर 20 से और फिर 5 से। तो ब्रैकेट के अंदर जितने नंबर एक्सपेंडेड फॉर्म में आते हैं उन सबसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो 4275 की मल्टीप्लाई 100 से प्लस 4275 की मल्टीप्लाई 20 से और फिर 4275 की मल्टीप्लाई 5 से करेंगे। तो यहाँ हमें 3 टाइम्स मल्टीप्लीकेशन करनी पड़ेगी। 100 से मल्टीप्लाई करनी है, 2 जीरोज आ जाएंगी साथ में। यहाँ 20 से करनी है तो एक जीरो हम एज it is छोड़ देंगे और मल्टीप्लाई किससे कर लेंगे, 2 से। टू फाइव ज़ा टेन की जीरो वन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन एंड वन फिफ्टीन का फाइव वन, टू टू ज़ा फोर एंड वन फाइव और टू फोर ज़ा एट। और यहाँ पे हमने 5 से मल्टीप्लाई करनी है। अगर आपको सिंपली ऑरली सीधा आप मल्टीप्लाई नहीं कर सकते तो आप साइड में लिख के भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू बच गया, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और टू थर्टी सेवन, थ्री बच गया, फाइव टू ज़ा टेन और थ्री थर्टीन का थ्री वन कैरी आ गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड वन ट्वेंटी वन। और अब इन सबको हम ऐड कर लेंगे। पहले भी कहा है मैंने आपको, अगर आपको एडिशन मल्टीप्लिकेशन में कोई दिक्कत आती है तो आप साइड में लिख के उसको कर सकते हैं। Forty four two seven five zero zero, यहाँ पर हमारे पास है 558 और ये थर्ड नंबर है हमारे पास 21,375। इन सबको क्या करना है हमने ऐड, तो यहाँ हम साइड में ऐड करके देख लेंगे इनको और ये आ जाएगा 5 7, 5 एंड 5 10 और 3 13 का 3 1, 7 एंड 1 8, 8 और 5 13 और 1 14 का 4, 1 कैरी, 1 एंड 2 3, 3 और 8 11 और 2 13 का 3 1, 4 एंड 1 5। तो ये हमारे पास आंसर आ गया 534375 और 5,34,375। तो इस तरह से अगर एक्सपेंडेड फॉर्म में 2 नंबर्स आ रहे हैं या 3 नंबर्स आ रहे हैं तो उन सभी नंबर से मल्टीप्लाई करके Distributive property की हेल्प से हम इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं।
Now E part 504 की मल्टीप्लाई 35 से करनी है, तो देखो 504 की मल्टीप्लाई 35 से करनी है तो 30 प्लस 5 लिख लेंगे। 504 मल्टीप्लाई 30 प्लस 504 मल्टीप्लाई 5। तब भी पिछले एक्सरसाइज में मैंने बताया था कि निशान लगाने कोई ज़रूरी नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए लगा रही हूँ मैं, आप इनको नहीं भी लगाओगे तो भी ठीक होगा सब। 0 ऐसे छोड़ दी मैंने और 504 की मल्टीप्लाई 3 से करी, 3 4 जार 12, आगे 0 है तो 12 का 12 आ जाएगा, 3 5 जार 15। और ऐसे ही 504 की मल्टीप्लाई 5 से, 5 4 जार 20, नेक्स्ट डिजिट अगर 0 होता है तो पूरा का पूरा नंबर ऐसे ही आ जाता है, 5 5 जार 25। और अब इसको ऐड कर लेंगे, 0 plus 0 0, 2 plus 2 4, 5 and 1 6, 2 plus 5 7 और ये एज इट इज 1। आप साइड में लिख के भी ऐड करके देख सकते हैं। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी सोच सकते हैं कि हम इसी पार्ट को ऐसे भी कर सकते थे कि बड़ा नंबर पहले था छोटा बाद में था। आप किसी तरीके से मर्जी मल्टीप्लाई कर सकते हो। इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, 35 मल्टीप्लाई 504, तो 35 की मल्टीप्लाई 500 प्लस 4 से भी कर सकते थे, 35 की मल्टीप्लाई 500 से, 35 की मल्टीप्लाई 4 से, और फिर ऐड करेंगे। आप इसको पूरा करके देखेंगे तो आंसर ऐसे भी आपका यही आएगा 17,640। आई होप आपको ये सारे सम्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बहुत अच्छे से इनकी प्रैक्टिस कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट सम्स हैं। So keep practicing. Thank you.